इंग्लिश चैनल पार करने वाली सबसे पहली महिला इंडिया की तरफ से स्विमर, ठीक है, इंग्लिश चैनल जो है उसे पार करने वाली महिला। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras स्वागत करती हूँ आप सबका। और बज चुके हैं सुबह के साढ़े छह बजे और आज दिन है, अगर हम बात करें तो दिन है कौन सा भाई, दिन है कौन सा, ट्यूसडे जो है वो है आज, ठीक है ना। तो बिल्कुल जो है फेस्टिवल सीजन जो है वो ओवर हो चुका है, अब आएगी सीधा क्या, दिवाली। हमारे हैशटैग से शुरुआत करते हैं जो है कौन सा, I can I will. और जल्दी से देख लेते हैं हमारे साथ जो है कौन कौन कनेक्ट हो चुका है। तो भाई जो है अब ठंडी का मौसम भी आ रहा है, फिर भी आप लोग जो है मॉर्निंग में इतनी जल्दी उठ जाते हो, हैट्स ऑफ आप सबको। चलो देख लेते हैं जल्दी से कौन कौन जो है हमारे साथ कनेक्ट हो चुका है। ओके, सोनू निगम सर जो है, सोनू निगम सर जो है वो आ चुके थे। Very good morning to all of you. Kartikeshwar sir है, प्रवीण सर, शिखा मैम जुड़ चुकी हैं, Anjali ma'am is here, Vijay sir जुड़ चुके हैं हमारे साथ, Mohit Kumar, Prakash sir, Praveen sir, very good morning, very good morning. Abhishek sir, Smriti ma'am जुड़ चुकी हैं हमारे साथ। ओके मोहन सर, जल्दी से क्या कर देना है, जल्दी से आप जहां जहां पर भी जुड़े हुए हो लिंक को क्या कर देना है, शेयर करना है। तो लिंक को करना है कॉपी और जहां जहां पर भी आप जुड़े हुए हो लिंक को क्या कर देना है, बिल्कुल शेयर कर देना है। और जाते जाते सेशन को क्या करते जाना है भाई, लाइक करते हुए जाना है। अब अगर हम बात करें तो SBI जो है मेंस का एग्जामिनेशन बहुत लोगों के पास में आ गया है, करीब आ चुका है, बिल्कुल थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को एग्जामिनेशन है। इसके अलावा Railway के स्टूडेंट्स भी जो है बिल्कुल मेहनत करने में जुटे हुए हैं। भाई SSC वालों जो है बिल्कुल जाग जाओ, ठीक है ना, एकदम से एग्जामिनेशन क्या हो जाएंगे, आ जाएंगे, लाइंड अप हो जाएंगे। इसलिए अपनी तैयारी को बिल्कुल क्या करके रखना है, परफेक्ट करके रखना है। और शुरुआत करते हैं, हमारा हैशटैग जो रहता है वो है I can I will. और सबसे पहले अगर हम बात करें तो SBI क्लर्क मेन्स का जो बैच है वो इवनिंग में चल रहा है फाइव थर्टी से लेकर नाइन थर्टी तक। तो आप जो है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर बिल्कुल SBI क्लर्क मेंस के बैच के साथ क्या कर सकते हो भाई, जुड़ सकते हो। ओके, रुचि मैम जुड़ चुकी है, very good morning. Kiran ma'am is here, good morning. Jyoti ma'am जुड़ चुकी है, Monu sir is here, Akbar Ansari, Bhim भैया, ओके। चलो नेक्स्ट जो बात करते हैं, ओके चुन्नू कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं, निशा मणि है, रूपेश सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और जो भी लोग जो है अभी तक ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर अगर ऐड नहीं हुए हैं, जो हमारे साथ नए जुड़े हुए हैं, बिल्कुल आप जो है पैन इंडिया जनरल अवेयरनेस के टेलीग्राम चैनल से अपने आप को लिंक कर सकते हैं, या फिर ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है चांदनी Mahendras ये जीएस के नाम से भी अपने आप को कनेक्ट कर सकते हैं। आप जो है जिसमें कंफर्टेबल हो उसमें आप अपने आप को बिल्कुल क्या कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। जल्दी से बता दो, वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, is everything okay और नॉट?
और शुरुआत करते हैं आज के हमारे इंस्पिरेशनल कोट से। और आज का हमारा इंस्पिरेशनल कोट आ रहा है जनार्दन सर, वो ये है, ये मायने नहीं रखता कि आप सफल हैं या नहीं, मायने ये रखता है कि आप उतने सफल हुए या नहीं जितना आप अंदर से आपकी क्या थी, क्षमता थी। ठीक, हम सब जो है अपनी लाइफ में जो है बहुत सारी चीजें अचीव तो करते हैं, अपने टारगेट जो है वो अचीव तो करते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम जो सोचते हैं उतने लेवल तक हम नहीं पहुंच पाते। यहाँ पे भी हमारे साथ आप में से ऐसे बहुत सारे लोग जुड़े हुए होंगे जो ऑलरेडी जॉब में होंगे या कहीं ना कहीं अपने आप को अटैच करके रखे होंगे और साथ साथ में क्या कर रहे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, लेकिन मन में कभी ना कभी ऐसा लगता होगा कि यार जो मैं करना चाहता था या मैं करना चाहती थी वो एक्चुअल में मैं जो है वो नहीं कर पाया या नहीं कर पाई। ठीक, इसके अलावा कुछ लोग ये भी सोचते होंगे जब बैठते होंगे अकेले में, ठीक है, जब सोचते होंगे मतलब खुद के बारे में सोचते होंगे आराम से बैठकर जब फ्री होते होंगे, ठीक है, इसलिए बोलते हैं कि जो है ना खाली दिमाग शैतान का घर होता है और इसलिए अपने दिमाग को कभी भी क्या नहीं करना, खाली नहीं करना, अपने पूरे के पूरे रूटीन को हमेशा क्या रखना रहता है, बिजी रखना रहता है। लेकिन जब भी फ्री होते होंगे तो कुछ लोग ये सोचते होंगे या फेसबुक, ट्विटर या इंस्टाग्राम पर जब अपने स्कूल या कॉलेजेस के फ्रेंड्स को देखते होंगे तो सोचते होंगे अरे यार वो तो कितना गधा था, ठीक है ना, वो तो कितना खराब पढ़ता था, उसके तो जो थे सिर्फ सेवेंटी परसेंट मार्क्स ही आते थे या सिक्सटी परसेंट आते थे, तब भी आज वो कहाँ पर बैठा हुआ है, फॉरेन में बैठा हुआ है, और हम जो है आज भी क्या कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता, हो सकता है कि उसने उस समय प्लेसमेंट के समय, ठीक है ना, क्या कर ली होगी, अच्छे से तैयारी कर ली होगी। तो सबका जो है एक दिन आता है और सबका एक दिन जरूर आएगा, ठीक है ना। तो अपने अंदर की जो कैपेबिलिटी है ना उसे पहचानो कि आप कहाँ तक जाना चाहते हो और उतने तक के टारगेट को क्या करना है, अचीव करना है। मतलब ये नहीं कि ग्रामीण बैंक में क्लर्क बन गए तो भाई सोचा तो था कि मैं आरबीआई में जाऊंगा या जाऊंगी, लेकिन बैठ गए कहां पर, ग्रामीण बैंक के क्लर्क बनकर। ठीक है, आपको जो है तुरंत अपॉर्चुनिटी पहले ग्रैब करनी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसी में जो है बिल्कुल लगे रहना है, फिर जो है अपने कदमों को धीरे धीरे करके क्या बढ़ाना होता है, आगे बढ़ाना होता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि अगर आप एक ही जगह फिक्स हो गए तो प्रमोशनल एग्जामिनेशन देते रहो या फिर आगे की तैयारी करते रहो कि आप जो है थोड़ा आगे बढ़ पाओ, जिससे आप अपनी अंदर की क्षमता के अकॉर्डिंग जो है वहां तक पहुंच पाओ। ठीक, चलो, yes <clears throat> okay okay Rupesh sir दोनों लैंग्वेज में ले आया करूंगी, कोई इश्यू नहीं है। ठीक है, यस बिल्कुल बिल्कुल रुपेश सर, दोनों लैंग्वेज में लिख दिया करूंगी, उसमें क्या है। चलो वेरी गुड, यस सबका टाइम आएगा बिल्कुल। शशि खान कुमार सर जो है वो कह रहे हैं, शशि किरण सर, शशि किरण कह रही हैं कि बिल्कुल सबका टाइम आएगा। ठीक है, गाना तो सुना ही होगा, अपना टाइम भी आएगा, बिल्कुल सबका टाइम आता ही है। चलो अब बात कर लेते हैं, आज कोई इंपॉर्टेंट डे नहीं है, ठीक है ना। आज जो है विजिलेंस वीक चालू हो रहा है, सतर्कता सप्ताह जो है उसकी शुरुआत हो रही है 27 अक्टूबर से। तो एज सच कोई भी इंपॉर्टेंट डे नहीं है हमारी लिस्ट में। जैसे ही अक्टूबर खत्म होगा, मतलब थर्टी अक्टूबर को, 30 अक्टूबर को हम पूरे अक्टूबर की क्या कर लेंगे, एक साथ क्या कर लेंगे, पूरी की पूरी डेट्स और क्या कर लेंगे उसकी साथ में थीम्स भी कनेक्ट कर लेंगे। चलो तो पहले बात करेंगे हम 26 अक्टूबर की इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स की। ठीक है, 26 अक्टूबर की इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स की। भाई जो है लास्ट सेशन जो हुआ था आ, कल के सेशन में जो है थोड़ा सा उत्तराखंड के जो है सीएम के नाम जो थे वो टाइपिंग मिस्टेक की वजह से गलत हो गया था, तो बिल्कुल आप लोग उसे करेक्ट कर लीजिएगा। आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में भी लिख रहे थे, थैंक यू सो मच, ठीक है। वो मेरी तरफ से ही टाइपिंग मिस्टेक हो गई थी, मैं हिमाचल प्रदेश के बारे में लिख रही थी लेकिन अचानक से जो है वो गलती से वहां पे जो है नोट डाउन हो गया। चलो तो बात करते हैं सबसे पहले जो है 26 अक्टूबर से अगर हम बात करें तो पहले जो है पिछली न्यूज जल्दी से पांच मिनट में क्या कर लेते हैं भाई, कवर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो जल्दी से पांच मिनट में कवर करते हैं। और सबसे पहली न्यूज जो कल की थी, उत्तर प्रदेश ने जो था सबसे हाईएस्ट पोजीशन टॉप की है किसमें, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर निधि स्कीम में, जिसे कहा गया है कौन सी scheme, Svanidhi scheme. Uttar Pradesh bagged top position in implementing Pradhan Mantri Atmanirbhar Nidhi scheme, that is Svanidhi scheme. The state government offered the highest number of loans under this scheme. अब ये स्वनिधि जो योजना है, ठीक है ना, ये जो स्वनिधि योजना है जिसका फुल फॉर्म क्या है, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर निधि स्कीम, मतलब किसके लिए है, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि स्कीम है। स्ट्रीट वेंडर्स मतलब जो फेरी वाले होते हैं, जो रेडी पटरी पर क्या लगाते हैं, अपना सामान बेचते हैं, ठीक है, उनके लिए ये योजना है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने जो है इसमें टॉप पोजीशन जो है हासिल की है। सबसे ज्यादा लोन जो है अभी तक यूपी सरकार जो है वो दे चुकी है। अगर हम बात करें स्वनिधि योजना के तहत जो फेरी वाले होते हैं, रेहड़ी पटरी पर जो अपना सामान बेचते हैं, उनको सरकार जो है कितना अमाउंट देती है भाई, बैंकों की तरफ से दस हजार रुपए देती है उनके खातों में, और ये अमाउंट जो रहता है लोन के फॉर्म में दिया जाता है, जिस पर सरकार इंटरेस्ट में क्या देती है, छूट देती है, बिल्कुल इंटरेस्ट में क्या देती है, सब्सिडरी देती है, ठीक है। तो सरकार का ये टारगेट है कि 2022 तक, 2022 तक मार्च, ये लास्ट जो है टारगेट है इस योजना का, पीएम स्वनिधि योजना का। इस पूरे के पूरे टारगेट तक सरकार जो है 50 लाख जो है रेडी पटरी वालों तक या स्ट्रीट वेंडर्स तक इस पूरी की पूरी योजना को क्या कर दे, पहुंचा दे। इस योजना की शुरुआत अगर हम करें तो इस योजना की शुरुआत कब की गई थी, फर्स्ट जून 2020 में, क्योंकि कोविड की वजह से जो सबसे ज्यादा इफेक्ट हुए थे वो यही स्ट्रीट वेंडर्स हुए थे, ठीक है, जो रास्ते में बहुत अच्छा अच्छा सामान बेचते तो हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होने की वजह से ये लोग जो क्या नहीं कर पाए, अपने बिजनेस को बढ़ा नहीं पाए। तो उत्तर प्रदेश सरकार को जो है उसने सबसे ज्यादा लोन प्रोवाइड किए हैं इस योजना के तहत अभी तक, तो उसने टॉप पोजीशन की है क्या हासिल। वेरी गुड। कैपिटल की बात करें तो यूपी की कैपिटल लखनऊ है, सीएम का नाम योगी आदित्यनाथ जी है और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जी। अब मुझे एक बात बता दो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर कि आनंदीबेन पटेल जी जो है और कहाँ की भी गवर्नर हैं, और कहाँ की भी गवर्नर है, उनके पास और कहाँ का भी एडिशनल चार्ज है। Very good morning Kavita ma'am, good morning Prashant sir. Yes, footpath विक्रेता बिल्कुल, यस रिचा मैम, चटर मटर वालों के लिए है बिल्कुल, ठीक है। चटर मटर वाले जो है सामान बहुत अच्छा बनाते हैं एज कंपेयर टू बड़े बड़े अगर हम ब्रांड्स की बात कर लें, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो है important, COVID nineteen no tolerance fight. It is observed by the Mizoram government from 26th of October. The aim behind this is to maintain the containment measure to flatten the rising curve coronavirus in the state. अगर हम बात करें तो मिजोरम सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है जिसका नाम क्या था, कोविड नाइनटीन नो टॉलरेंस फाइट, जिसमें ऐसी जगह जो कंटेनमेंट एरिया से जहां पर बहुत तेजी से जो है कोरोना वायरस फैल रहा था उसके कर्व को क्या करना है, मद्दा करना है, मतलब धीरे करना है ताकि अब ज्यादा लोग जो है कोरोना की वजह से क्या ना हो, इफेक्ट ना हो। तो कोविड नाइनटीन नो टॉलरेंस फाइट जो है वो किसके द्वारा स्टार्ट की गई है, मिजोरम सरकार के द्वारा स्टार्ट की गई है। मिजोरम की कैपिटल लिखकर बताओगे कहाँ पर, कमेंट बॉक्स में मिजोरम की कैपिटल बता दो। वेरी गुड आंसर आ गया आनंदीबेन पटेल जी, मध्य प्रदेश का भी उनके पास एडिशनल चार्ज है। मिजोरम की कैपिटल लिखकर बताओगे, सीएम है मिजोरम के जोरामथंगा और गवर्नर की बात करें तो वो कौन है, श्रीधरन पिल्लई जी हैं। अगली क्वेश्चन, अगला जो ट्वेंटी सिक्स का कल की इंपॉर्टेंट न्यूज रही वो कौन सी रही भाई, financial action task force FATF ने ये अनाउंस किया है कि पाकिस्तान जो है ग्रे लिस्ट में बना रहेगा 2021 फरवरी तक। तो पाकिस्तान बहुत सारे मापदंडों पर खरा नहीं उतर पाया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ये कहा है कि ग्रे लिस्ट में रहेगा, ग्रे लिस्ट में रहेगा मतलब टेररिस्ट फाइनेंसिंग कर रहा है अभी भी, ठीक है। जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के मापदंड थे कि तुम जो है अपनी कंट्री को सुधारोगे, उन मापदंडों पे वो खरा नहीं उतर पाया है, जिस वजह से उसे फाइनेंसिंग में क्या होगी, दिक्कत होगी। तो अगर कोई कंट्री ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट की जाती है तो उसे फाइनेंसिंग मिलने में प्रॉब्लम होती है बड़ी बड़ी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से। तो ग्रे लिस्ट में बना रहेगा पाकिस्तान कब तक, फरवरी 2021 तक। और एक बात ध्यान रखना, financial action task force, financial action task force जो है इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, पेरिस फ्रांस में। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर कहां पर है भाई, पेरिस फ्रांस में है इसका हेडक्वार्टर। ओके, चलो बढ़ रहे हैं। अगली जो न्यूज थी वो ये है, Toyota Kirloskar Motors has partnered with Bank of Baroda, therefore Bank of Baroda will be the preferred financier for this brand of vehicle motors. अब बिल्कुल जो है दिवाली का सीजन आ रहा है, फेस्टिव सीजन आ रहा है, बहुत सारा जो है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री क्या करेगी, बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री क्या होती है, बढ़ेगी। तो टोयोटा किर्लोस्कर जो मोटर्स है उसने जो है पार्टनरशिप कर ली है किसके साथ, बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ। और इस पूरी की पूरी जो है पार्टनरशिप के साथ बैंक ऑफ बड़ौदा अब जो है मेन फाइनेंसर रहेगा। जब हम कार खरीदने जाते हैं, गाड़ी खरीदने जाते हैं, तो आप देखते होंगे कि वहां पर जो है बैंक की तरफ से फाइनेंशियल क्या बैठे रहते हैं, ऑफिसर्स बैठे रहते हैं जो आपकी गाड़ी को क्या करते हैं, फाइनेंस करते हैं। तो किर्लोस्कर मोटर्स ने बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ क्या कर ली है, पार्टनरशिप कर ली है। अगर हम बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा की तो हेडक्वार्टर कहां पर है, वडोदरा गुजरात में ही है। नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है बैंक ऑफ बड़ौदा के कौन, हसमुख आदिया जी। और एमडी और सीईओ कौन है, संजीव चड्डा जी। और टैगलाइन की बात करें तो वो क्या है, भारत का अंतर्राष्ट्रीय bank, India international bank, bank of Baroda की टैगलाइन है। अगला जो इंपॉर्टेंट न्यूज रही थी वो कौन सी, वर्ल्ड बैंक ने फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया है तीन करोड़ रुपए का इंडिया के पहले रेत के टीले वाले पार्क के लिए, सैंड ड्यून पार्क के लिए, कहां पर, गोवा में। ठीक है, तो गोवा में क्या होने वाला था, सैंड ड्यून पार्क जो है वो डेवलप होने वाला था, रेत के टीले का एक पार्क डेवलप होगा।
जिसके लिए वर्ल्ड बैंक ने कितना अमाउंट दिया है? तीन करोड़ का अमाउंट जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस के तौर पर वर्ल्ड बैंक देगा। अगर हम बात करें गोवा की तो गोवा की कैपिटल पणजी है। सीएम की बात करें तो प्रमोद सावंत और गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी जी। अब जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दोगे कि भगत सिंह कोश्यारी जी को और कहाँ का भी जो है एडिशनल चार्ज जो है वो दिया गया है और कहाँ के भी ये गवर्नर है। Yes, very good. World Bank की बात करें, हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है, प्रेसिडेंट का नाम क्या है? डेविड मालपास है। और अगला जो है शायद स्क्रीन पर नहीं दिख रहा है, लुइस हैमिल्टन जो है उन्होंने क्या जीत ली है भाई? पोर्चुगीज ग्रैंड प्री जीत ली है, ठीक है। लुइस हैमिल्टन ने जो है पोर्चुगीज ग्रैंड प्री जीत ली है, ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं और मर्सिडीज की तरफ से ये जो है फॉर्मूला वन रेस खेला करते हैं। चलो नेक्स्ट बात करें अगर हम तो नेक्स्ट जो है इंपॉर्टेंट न्यूज रही थी वो ये Lee Kun Hee, the chairman of South Korea largest brand Samsung Group has passed away. Lee Kun Hee जो सैमसंग ग्रुप के चेयरमैन थे उनका हाल ही में क्या हो गया? निधन हो गया है। तो सैमसंग कहाँ की कंपनी है? साउथ कोरिया की कंपनी है। साउथ कोरिया की कैपिटल भी एस से ही क्या है? सियोल है और करेंसी क्या है? वन है। तो सैमसंग साउथ कोरिया की कंपनी है, साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल है, साउथ कोरिया की करेंसी वन है। और हाल ही में सैमसंग के चेयरमैन जो है ली क्यू ही, ठीक है, उनका क्या हो गया है? हाल ही में निधन हुआ है। इसके अलावा हमने बात कर ली थी सेशल्स की, ठीक है, फ्रांस और स्पेन के बीच में जो कंट्री थी सेशल्स। अगर हम बात करें तो सेशल्स में नए प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए थे। 44 इयर्स के बाद ये जो है रिकॉर्ड ब्रेक हुआ है कि ऑपोजिशन पार्टी को बीट किया गया, मतलब एक समय से जो है 44 ईयर्स से सेम पार्टी ही विजेता थी। तो सेशल्स जो है उसके नए प्रेसिडेंट बना दिए गए हैं कौन? इंडियन ओरिजिन वेवेल राम कलावन, ठीक है ना, वेवेल राम कलावन जो है उन्हें बना दिया गया है सेशल्स के नए प्रेसिडेंट। सेशल्स की हमने कैपिटल कर ली थी, सेशल्स की कैपिटल क्या थी? विक्टोरिया थी। और अगर हम करेंसी की बात करें तो सेशेलियन रुपी थी। चलो आज की न्यूज के बारे में अगर हम बात कर लें तो आज की न्यूज आ रही है स्क्रीन पर। यस, वेरी गुड। जल्दी से सेशन को क्या कर देना है? शेयर कर देना है। आज की न्यूज इंपॉर्टेंट है, वो है IIT, Indian Institute of Technology Jodhpur, National Highway Authority of India signed pact to share expertise for betterment of highways. राजमार्गों की बेहतरी के लिए विशेषता साझा करने के लिए आईआईटी जोधपुर और National Highway Authority of India ने संधि पर क्या किए हैं? हस्ताक्षर किए हैं। तो हमें बात क्या याद रखनी है कि आईआईटी जोधपुर जो है उसने एक अग्रीमेंट साइन किया है National Highway Authority of India के तहत। अगर हम बात करें तो इस अग्रीमेंट में होगा क्या, ये लोग जो है हाईवेज को क्या बनाने वाले हैं, दोनों मिलकर टेक्नोलॉजी वाइज क्या बनाने वाले हैं, बेटर बनाने वाले हैं। हाईवेज की बात करें तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी वाइज हाईवेज की बात करें उसका क्या मतलब होगा, इंजीनियरिंग जो है मटेरियल से पूरी की पूरी रोड्स को डिजाइन करना। इसके अलावा अगर आप स्क्रीन पर देख रहे हो तो ऐसे हाईवेज जहां पर आजू बाजू जो क्या है चार्जिंग पॉइंट्स लगे हो, अब जो है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स का क्या हो जाएगा, जमाना हो जाएगा। आसपास जो है हाईवेज के क्या देना, ब्रॉडबैंड की फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, ठीक है। तो ये सारी फैसिलिटीज दी जाएंगी जिसमें हाईवेज के इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाया जा सके और ताकि जो फॉरेन टूरिस्ट हैं वो देश में ज्यादा अट्रैक्ट करने लग जाएं। तो आईआईटी जोधपुर, जोधपुर की हम बात करें तो राजस्थान में, और राजस्थान वैसे ही फॉरेन टूरिस्ट को बहुत ज्यादा क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, तो हाईवेज को बेटर किया जाएगा। तो National Highway Authority of India के साथ आईआईटी जोधपुर ने क्या किया है, अग्रीमेंट पर साइन किया है। हमें सिर्फ किसके बारे में याद रखना है, National Highway Authority of India के बारे में याद रखना है, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है, न्यू दिल्ली में है, और जिसके चेयरमैन, चेयरमैन कौन है, सुखबीर सिंह संधू जी। चेयरमैन कौन है, Sukhbir Singh Sandhu ji. National Highway Authority of India के चेयरमैन सुखबीर सिंह संधू जी का हाल ही में जो है उनको छह महीने का क्या दिया गया था, एक्सटेंशन दिया गया है, ठीक है। वो रिटायर होने वाले थे, उन्हें छह महीने का क्या दे दिया गया, जुलाई में एक्सटेंशन दे दिया गया है। तो फिलहाल कौन है National Highway Authority of India के चेयरमैन, याद रखना है क्या, point to be noted, Sukhbir Singh Sandhu ji हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। बाकी आईआईटी जोधपुर के बारे में आप थोड़ा बहुत पढ़ सकते हो, लेकिन एज सच क्वेश्चन आने के चांसेस एग्जामिनेशन में <coughs> क्या रहेंगे, बिल्कुल कम रहेंगे, ठीक है। <coughs> चलो अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज आ रही है और वो आ रही है, यस बिल्कुल, good morning Payal ma'am, late हो गए हैं थोड़े से। चलो नेक्स्ट न्यूज आ रही है, Alpha Conde won third time as president of Guinea. Alpha Conde ने गिनी के राष्ट्रपति के रूप में तीसरी बार जो है कार्यकाल जीत लिया है। तो नए प्रेसिडेंट बन गए हैं कहाँ के, गिनी के भी। अभी हमने कहाँ के देखे थे, सेशल्स के देखे थे। तो अगर हम बात करें गिनी की तो ये भी एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, ठीक है, अफ्रीका में ही जो है लोकेटेड है। तो अल्फा कॉन्डे को जो है प्रेसिडेंट बना दिया गया है कहाँ का, गिनी का। तो गिनी में जो है इक्वेटोरियल न्यू गिनी भी है, तो ये गिनी के बने हैं क्या, प्रेसिडेंट बनाए गए हैं नए। अगर हम बात करें किसके बारे में, अल्फा कॉन्डे जी के बारे में, तो इन्हें जो है छह साल के लिए जो है देश को क्या करना है, पूरी तरीके से नियंत्रित करना है, गवर्न करना है। और गिनी के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है, इब्राहिम कोसिन फोफुना। क्वेश्चन आता नहीं है, बस कैपिटल याद रखना, गिनी की कैपिटल क्या है, कोनाक्री है, और करेंसी क्या है, गिनीनियन फ्रैंक है। कैपिटल क्या है, कोनाक्री है, और करेंसी क्या है, गिनीनियन फ्रैंक है। तो गिनिया के जो है क्या बन गए हैं, नए प्रेसिडेंट बन गए हैं अल्फा कॉन्डे। अभी हमने किसके देखे थे, सेशल्स के देखे थे, ठीक है। अब ये किसके हैं, गिनी के हैं। अब एक और कंट्री में जो है नए प्रेसिडेंट क्या हुए हैं, नियुक्त हुए हैं। तो ये लोग जो है प्रेसिडेंट बन बन के हमारे पढ़ने का काम क्या कर देते हैं, बिल्कुल बढ़ाते जाते हैं। और जो है नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं कहाँ के भी भाई, बोलीविया के, ठीक है। बोलीविया के जो है नए प्रेसिडेंट बना दिए गए हैं लुइस अर्स। लुइस अर्स जो है उन्हें बोलीविया का नया राष्ट्रपति नियुक्त कर दिया गया है। लुइस अर्स को बोलीविया के नए राष्ट्रपति के रूप में जो है अध्यक्षता मिली है हाल ही में।
बोलीविया की बात करें तो बोलीविया जो है उसकी कैपिटल क्या है, सक्रे है, और उसकी दो कैपिटल हैं, सक्रे और ला पैस। ठीक है, सक्रे वहां के कॉन्स्टिट्यूशन और जुडिशियल कैपिटल है और ला पैस एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव, मतलब जहां पे एग्जीक्यूटिव पावर्स को परफॉर्म किया जाएगा। तो दोनों ही याद रखनी है, कौन कौन सी है, सक्रे है और ला पैस है। और करेंसी की बात करें तो वो कौन सी है, बोलीवियानो है, जिसे बीओबी के नाम से भी क्या किया जाता है, जाना जाता है। तो बोलीवियानो जो है बोलीविया की क्या है, करेंसी है। यस, ओके, अलका मैम का बर्थडे है, very happy birthday, wish you a very happy birthday Alka ma'am. ठीक है, स्टे ब्लेस्ड, अच्छे से पढ़ाई करना और इस बार जो है बर्थडे पे ठान लो। ठीक है, वो लेते हैं ना, क्या लेते हैं, प्रण लेते हैं, ठीक है ना, जो है केक में कैंडल फूकते समय तो वहां पे प्रण ले लेना कि इस बार जो है क्या लेना है, सिलेक्शन बिल्कुल लेना ही लेना है। यस, तो हमने तीन कंट्रीज के देख लिए भाई, कहाँ कहाँ के देख लिए हमने, सेशल्स के देख लिए, एक तो प्रेसिडेंट, एक तो बन गए हैं कहाँ के, बोलीविया के, और अभी देखे थे कहाँ के, गिनिया के। ठीक है ना, तो तीन जगह के जो है नए प्रेसिडेंट बिल्कुल बना दिए गए हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, रक्षा मंत्री Rajnath Singh ji dedicated the 19.85 kilometer alternate alignment of the National Highway 310 from kilometer 0.00 to 19.350 to the nation in Sikkim. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने सिक्किम में राष्ट्रीय राजमार्ग 310 के 0.00 किलोमीटर से लेकर 19.350 किलोमीटर तक के जो है पूरे की पूरी लंबी एक वैकल्पिक सड़क बनाने के लिए जो है वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू राष्ट्र को क्या की है, समर्पित की है। तो ये वैकल्पिक सड़क रहेगी, वैकल्पिक सड़क मतलब ऑल्टरनेट अलाइनमेंट रहेगा कि अगर जो नॉर्मल सड़क जा रही है, अगर जो नॉर्मल रोड है वो किसी वजह से क्या हो गई है, बंद हो गई है, बहुत ज्यादा स्नोफॉल हो गया या फिर वॉर की सिचुएशन आ गई, या अगर हम बात करें तो वहां पर कोई ऐसी घटना घट गई, अर्थक्वेक आ गया, वॉल्केनो आ गया, तो हम क्या नहीं हो पाएंगे, कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। इस वजह से एक वैकल्पिक सड़क बनाई गई है नेशनल हाईवे 310 पर, जो कहां पर लोकेटेड है, सिक्किम में लोकेटेड है। तो सिक्किम में जो है एक ऑल्टरनेट अलाइनमेंट की शुरुआत की गई है वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू राजनाथ सिंह जी के द्वारा। नेक्स्ट आ रहा है और वो आ रहा है, अरे बड़े ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, A 19-seater seaplane which will be used for flights between the Sabarmati riverfront and Sardar Vallabhbhai Patel Statue of Unity in Gujarat as a part of first of its kind service which begins in the country arrived here from Maldives. Gujarat में साबरमती रिवरफ्रंट और सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टैचू ऑफ यूनिटी के बीच अपनी तरह की पहली सेवा में उड़ान के लिए इस्तेमाल होने वाला 19 सीटर सी प्लेन मालदीव से यहाँ पहुंचा। ठीक, तो मालदीव से जो है यहाँ पर एक 19 सीटर सी प्लेन पहुंचा। ये एक ऐसा सी प्लेन रहेगा जो सरदा-, साबरमती रिवर फ्रंट से लेकर Sardar Vallabh Bhai Patel Statue of Unity तक जो है वो पहुंचेगा, जहां पर टूरिस्ट को जो है क्या किया जाएगा, अट्रैक्ट किया जाएगा और आसानी से लोग जो है पास में जाकर स्टैचू ऑफ यूनिटी को क्या कर पाएंगे, देख पाएंगे, वो भी किससे, प्लेन से देख पाएंगे, वो भी किसके अंदर, सी के अंदर से देख पाएंगे। वैसे तो हम चल के भी जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन वो अलग ही मजा है कि हम सी से जो है इतनी बड़ी जो पूरी की पूरी स्टैचू ऑफ यूनिटी को क्या करेंगे, देखेंगे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को हम सभी को पता है कि राष्ट्रीय एकता दिवस जो है वो क्या किया जाने वाला है, सेलिब्रेट किया जाने वाला है। तो उसी के उपलक्ष्य में ये सारी तैयारियां जो है क्या की जा रही है, चालू की जा रही है, जिससे ज्यादा से ज्यादा टूरिस्ट को क्या कर पाएंगे, अट्रैक्ट कर पाएंगे। और सीधी सी बात है कि अगर घूमने के लिए लोग आते हैं, चाहे वो अंदर से, इंडिया के अंदर से, चाहे बाहर से, तो कहीं ना कहीं जो है देश का गौरव बढ़ता है और पैसे भी कमाता है डेफिनेटली देश। चलो नेक्स्ट बात करें, Chief Minister Amarinder Singh digitally laid the foundation stone of Punjab first dedicated sports university and various other development projects in Patiala on the occasion of Dussehra. मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह जी ने दशहरा के मौके पर पटियाला में पंजाब के पहले खेल विश्वविद्यालय और अन्य विकास परियोजनाओं का डिजिटल माध्यम से क्या रखा है, नींव रखी है इसकी। अब इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे कि अमरिंदर सिंह जी जो चीफ मिनिस्टर पंजाब के हैं, उन्होंने एक डेडिकेटेड स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की बात कर दी है। पहला खेल विश्वविद्यालय बनेगा कहाँ पर, पटियाला में। महाराजा भूपेंद्र सिंह स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी इसे डेवलप किया जाएगा पटियाला में 500 करोड़ रुपए के अमाउंट से। तो ध्यान क्या रखना है, महाराजा भूपेंद्र सिंह स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जो है इसे किया जाएगा डेडिकेट पटियाला में एज अ स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी 500 करोड़ के पूरे के पूरे अमाउंट से। इसके अलावा वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट जो है उसकी शुरुआत हुई है और हेरिटेज स्ट्रीट बनेगी कहां पर, किला मुबारक में, जो कहां पर लोकेटेड है, पंजाब में लोकेटेड है। और एक नया बस स्टैंड बनाया जाएगा राजपुरा रोड पर। तो ये जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि वो जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की घोषणा कर दी है वो पहला खेल विश्वविद्यालय रहेगा पंजाब का, जिसका नाम रहेगा क्या, महाराजा भूपेंद्र सिंह स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी, जो 500 करोड़ के अमाउंट की लागत से क्या किया जा रहा है, बनाया जा रहा है। बिल्कुल यस यस बिल्कुल जसकीरत सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Yes 33% reservation for women in civil servants, बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया। यस चलो आगे बढ़ रहे हैं और जल्दी से सेशन को क्या कर देना है भाई, शेयर कर देना है। अब नेक्स्ट न्यूज आ रही है वो ये है कि first transport project under the China Pakistan economic corridor was inaugurated in Lahore. चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा सीपीएक की पहली परिवहन परियोजना का लाहौर में उद्घाटन किया गया है। तो भाई हमारे लिए बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं है, क्योंकि हमारे लिए ना चाइना कोई मैटर करता है, ना हमारे लिए पाकिस्तान कोई जो है मैटर करता है, ठीक है ना। तो बात यह है कि बहुत सालों से ये पेंडिंग था। फर्स्ट जो है पूरा का पूरा एक ऑरेंज लाइन, मतलब एक मेट्रो प्रोजेक्ट पाकिस्तान में आएगा जो चाइना की मदद से बनाया गया है। चाइना ने इसमें क्या की थी, फंडिंग की थी। तो पहला ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट जो है वो चाइना की मदद से पाकिस्तान में क्या किया जा चुका है, बिल्कुल चालू किया जा चुका है। ऑरेंज लाइन ये एक मेट्रो सर्विस, मेट्रो ट्रेन की शुरुआत की गई है पाकिस्तान में। अब ये लोग मेट्रो ट्रेन में भी जो है क्या लेके घूमेंगे भाई, बंदूकें लेके घूमेंगे मेट्रो ट्रेन में भी, ठीक है ना। चलो तो हमारे लिए खैर एज सच कोई बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं थी, ठीक है। एग्जामिनेशन में आने के चांसेस जो है वो नील के बराबर हैं।
अब बात करेंगे हम Himachal Pradesh government will set up 100 Swachhata cafes with an estimated cost of rupees 10 crore by 2023 and each cafe will be free from the use of single use plastic. Himachal Pradesh सरकार ने 2023 तक 10 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत के साथ 100 स्वच्छता कैफे स्थापित करने की तैयारी की है। सभी कैफे में सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग पूर्णतः क्या होगा, वर्जित रहेगा। तो जितनी भी ऐसे टूरिस्ट प्लेसेस हैं, पर्यावरण क्षेत्र हैं, आप वहां पे देखते हो कि वहां पे क्या होता है कि प्लास्टिक का इस्तेमाल बहुत कम किया जाता है। तो हिमाचल प्रदेश सरकार जो है वो ऐसे 100 स्वच्छता कैफेज क्या करेगा, निर्माण करेगा। कब तक, 2023 तक। कितना अमाउंट दिया गया है, 10 करोड़ अमाउंट की लागत से इन कैफेज को बनाया जाएगा। ठीक है, सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल की बात की गई है कि सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसे पूरी तरीके से क्या कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा, वर्जित कर दिया जाएगा। बीच में जो है बहुत तेजी से कंसेप्ट चला था कि सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसका इस्तेमाल नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे करके फिर जो है हम प्लास्टिक यूज करने ही लग जाते हैं। मतलब हमें भी क्या पड़ी हुई है, आदत पड़ी हुई है। अगर आप दूसरी कंट्रीज में देखोगे तो वहां पर जो है पेपर बैग्स ही चलते हैं, लेकिन हम भी क्या है कि अड़े रहते हैं, नहीं हमें तो प्लास्टिक ही चाहिए, नहीं हमें तो क्या ही चाहिए, प्लास्टिक ही चाहिए है। जिस वजह से जो है कहीं ना कहीं ये सारे के सारे प्रोग्राम जो है लगाने पड़ते हैं और उसके लिए पैसा खर्च होता है। इसलिए हम खुद ही आज से जो है कम से कम पेपर बैग्स इस्तेमाल करने लग जाएं, क्योंकि प्लास्टिक से बहुत ज्यादा नुकसान होता है, इन्वायरमेंट का तो होता ही होता है। सोचो जो एनिमल्स उसे खाते रहते हैं, चबाते रहते हैं, उन्हें कितना ज्यादा नुकसान होता होगा। ठीक है, जब हम नहीं चबा सकते तो उनसे कैसे हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो लोग जो है उसे खाते रहते होंगे। चलो नेक्स्ट न्यूज की बात करें तो इंपॉर्टेंट वो ये है कि सतर्कता जागरूकता सप्ताह, सेंट्रल विजिलेंस अवेयरनेस वीक जो है आज से मनाया जा रहा है, जिसकी थीम दी गई है सतर्क भारत समृद्ध Bharat, vigilant India prosperous India. भाई थीम ध्यान रखनी है, 27 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जाएगा, विजिलेंस अवेयरनेस वीक सेलिब्रेट किया जाएगा, जिसकी थीम क्या दी गई है, सतर्क भारत समृद्ध Bharat, vigilant India prosperous India. अब ये पूरा का पूरा वीक जो है ये चलेगा कैसा, सतर्कता जागरूकता सप्ताह के तौर पर, जिसमें लोगों को जागरूक किया जाएगा अलग-अलग लेवल्स पर, अलग-अलग योजनाएं लेकर आएगी अलग-अलग जो है राज्यों की सरकार, कैसे लोगों को जागरूक किया जा सके, कैसे वो अपने राइट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, करप्शन से कैसे मुक्त कराया जा सकता है। तो हर फील्ड में, चाहे वो बैंक से रिलेटेड हो, चाहे वो इंडस्ट्रीज से रिलेटेड हो, हर फील्ड में क्या की जाती है, जागरूकता फैलाने के लिए अब अलग-अलग कार्यक्रम की शुरुआत हो जाएगी। और ये पूरा का पूरा वीक हर साल मनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में। तो 31 अक्टूबर को इनकी बर्थ एनिवर्सरी रहेगी, तो मतलब पूरा वीक जो है सेलिब्रेट किया जाता है केंद्रीय सतर्कता कमीशन की तरफ से सतर्कता जागरूकता सप्ताह की तरह हर साल जो है इसे क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। Yes, okay.
Very good Janardan sir जो है इन्फॉर्मेशन शेयर करते जा रहे हैं, thank you so much Janardan sir. ठीक है, बाकी लोग भी जो है बिल्कुल क्या करते जाया करो, इन्फॉर्मेशन शेयर करते जाया करो। Good morning Arvind sir, late हो गए हैं। Mohammad sir, Imran sir, good morning, very good morning. चलो जल्दी से सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है। ओके यस, विजिलेंस कमिश्नर जो है सुरेश एच पटेल जी हैं, very good. Yes, vigilance week is so vigilant, okay ठीक है। रुपेश सर, आप जनवरी के current affairs कैसे पढ़ोगे? तो बिल्कुल महेंद्रा गुरु डॉट कॉम की वेबसाइट पर चले जाना, वहां पे पूरे current affairs जो है वो क्या रहेंगे, अवेलेबल रहेंगे, तो वहां से जो है पढ़ना चालू करो। ठीक, और बात कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं एमसीक्यू सेशन की तरफ। जल्दी से बता दो सब लोग रेडी हैं कि नहीं? सब लोग रेडी हो गए हैं? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ जो है हम बढ़ रहे हैं, सब लोग रेडी हैं? येस और नो? यस, बिल्कुल जो है सब लोग रेडी हो जाओ और सब लोग जो है अपना लास्ट में क्या शेयर करोगे, स्कोर शेयर करोगे। जितने बन रहे हैं उतने अटेम्प्ट करोगे, नहीं बन रहा तो क्या करते जाओगे, स्किप करते जाओगे। पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने और देखो क्वेश्चन क्या पूछा गया है। Who was the head of the RBI constituted committee to review the current system of quick response codes in India and suggest measures for moving towards interoperable QR codes? Bharat में क्विक रिस्पॉन्स कोड की वर्तमान प्रणाली की समीक्षा करने और इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड की ओर बढ़ने के उपाय सुझाने के लिए आरबीआई द्वारा गठित समिति के प्रमुख कौन हैं? ठीक है, हाल ही में जो है आरबीआई ने एक कमेटी का निर्माण किया था जिसमें यह कहा गया है कि एक इंटरऑपरेबल इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड जो है वो चलना चाहिए, मतलब अंतर संचालित अंतर संचालित क्यूआर कोड जो है वो चलना चाहिए। अभी तक हम क्या करते हैं, क्विक रिस्पॉन्स कोड जो होता है वो कई बार हर बैंक का अलग अलग होता है, कई बार जो है यूपीआई का अलग क्विक रिस्पॉन्स कोड होता है और भारत क्यूआर का अलग क्विक रिस्पॉन्स कोड <clears throat> क्या होता है, क्यूआर कोड जनरेट होता है। लेकिन ये कहा गया है कि इंटरऑपरेबल होना चाहिए, अब एक ही तरीके का क्यूआर कोड जो है हर किसी के लिए होना चाहिए। जैसे पीओएस मशीन्स होती हैं, पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल्स होते हैं, उसमें क्या होता है, हम किसी भी कार्ड को क्या कर सकते हैं, स्वाइप कर सकते हैं और पेमेंट डन कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें क्यूआर कोड्स की, तो कंपनीज का अलग क्यूआर कोड होता है जो उनकी प्रोपराइटरीशिप होती है। इसके अलावा यूपीआई के अलग क्यूआर कोड जनरेट होते हैं, भारत क्यूआर कोड अलग जनरेट होता है। ठीक है, तो ये कहा गया है कि अंतर संचालित एक सिंगल क्यूआर कोड रहेगा जिसे इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड की तरह जाना जाएगा। तो आरबीआई ने इस पूरे की पूरी स्कीम के लिए, इस पूरे के पूरे मिशन को चलाने के लिए किसकी अध्यक्षता में जो है एक कमेटी का गठन किया, तो वो किसकी अध्यक्षता में किया है, रोहित श्रीवास्तव जी की अध्यक्षता में जो है, सॉरी यहाँ पे क्या आ जाएगा, दीपक फाटक। ठीक है ना, ये जो है ऑप्शन गलत हो गया बिल्कुल। किसकी अध्यक्षता में किया है भाई, दीपक फाटक जी की अध्यक्षता में क्या की है, पूरी की पूरी कमेटी जो है वो स्टार्ट की है। ठीक है, तो दीपक फाटक जी हैं जिनकी अध्यक्षता में इस कमेटी को क्या किया गया है, स्टार्ट किया गया है। तो बिल्कुल आप सब लोगों का आंसर जो है था वो सही है, दीपक फाटक जी की अध्यक्षता में किया गया है। ठीक है, तो आंसर जो है वो कौन सा रहेगा, बी रहेगा। नेक्स्ट बात करें अगर हम, तो 2020 की शुरुआत में अगर हम बात करें जुलाई अगस्त के महीने में ही आरबीआई ने जो है दीपक फाटक जो प्रोफेसर हैं उनकी अध्यक्षता में एक current system quick response code की शुरुआत कर दी थी, जिसमें यह कहा गया गया था कि इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड जो है उसे यूज किया जाएगा। मतलब एक सिंगल इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड हर प्लेटफॉर्म पर क्या करेगा, काम करेगा, जैसे पीओएस मशीन जो है हर प्लेटफॉर्म पर काम कर जाती हैं। नेक्स्ट आ रहा है question second, which player has won the 2020 Portuguese Grand Prix? किस खिलाड़ी ने 2020 पुर्तगाली ग्रैंड प्री जीता है? जल्दी से आंसर बता दो। Lewis Hamilton, Valtteri Bottas, Max Verstappen या फिर चार्ल्स लेक्लर्क। किस खिलाड़ी ने जो है पोर्चुगीज ग्रैंड प्री जीता है 2020 का? <clears throat> अरे डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। यस, आरबीआई गवर्नर जो है वो भी पॉजिटिव जो है पाए गए हैं कोरोना से, बिल्कुल ठीक है, डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। वो आंसर जो था बी वाला आप लोगों का बिल्कुल सही था। जल्दी से बता दो पोर्चुगीज ग्रैंड प्री जो है वो किसने जीता है? बिल्कुल किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने जीता है। अगर हम बात करें तो लुइस हैमिल्टन जो मर्सिडीज और ग्रेट ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं, इन्होंने 2020 का पोर्चुगीज ग्रैंड प्री जीता है। ये जो था ट्वेल्थ राउंड था किसका? फॉर्मूला वन चैंपियनशिप का। और इसके अलावा इनकी ये कौन सी नंबर की विक्ट्री थी? 92। कौन सी नंबर की विक्ट्री रही इनकी? ये 92 नंबर की जो है, 92 नंबर की क्या रही इनकी? 92 नंबर की क्या रही इनकी विक्ट्री रही है। ठीक है, किसे जो है सरपास कर दिया है? बिल्कुल माइकल शूमाकर जी जो है उन्हें क्या कर दिया है? सरपास कर दिया है। वेरी गुड। चलो नेक्स्ट आ रहे हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। Who has launched a mobile app for geotagging of components of project under Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana Accelerated Irrigation Benefits Program? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम के तहत परियोजनाओं के घटकों की जियो टैगिंग के लिए मोबाइल एप्लीकेशन को किसने लॉन्च किया? तो हाल ही में जो है जियो टैगिंग की गई प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के लिए एक ऐप लॉन्च किया जाएगा, जिससे क्या होगा, आसानी से प्रोजेक्ट वर्क की समीक्षा की जा सकेगी कि कितना वर्क जो है अभी तक हो गया है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत। तो किसने जो है इस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो वो किसने लॉन्च किया था भाई? रतन लाल कटारिया जी ने। किसने लॉन्च किया था? रतन लाल कटारिया जी ने, जो क्या है मिनिस्टर ऑफ स्टेट है जल शक्ति के, मिनिस्टर ऑफ स्टेट है जल शक्ति के। ठीक है, इनके पास जो है राज्य मंत्रालय किसका? जल शक्ति का। वैसे जल शक्ति मिनिस्टर केंद्र में कौन है? कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत जी हैं। नेक्स्ट आ रहे हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। PM Modi has inaugurated the Pediatric Heart Hospital, which is India's biggest hospital for cardiology also. It is in which city? PM Modi ji ने हाल ही में बाल रोग अस्पताल का उद्घाटन किया है, जो कार्डियोलॉजी के लिए भारत का सबसे बड़ा अस्पताल रहेगा। ये किस शहर में है? आपको बताना है कि ये किस सिटी में है। ये हम कर भी चुके हैं, अब गलत नहीं होना चाहिए फोर्थ वाला सबका। ठीक है, अब किसी का भी जो है बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए। यस सर, रहता ही है पीडीएफ में बिल्कुल, ये किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। जल्दी से आंसर दे दो। Very good Anuj sir, Meenakshi ma'am, Ragini ma'am, Kiran ma'am, Pari, Abhishek, Sharvari, Palak, Anuj, Praveen, रविचंद्र सूरज सर बहुत बढ़िया, Shivam sir very good, Prashant sir, Mahika, Sevi Kumar, Sushmita very good, Om Prakash sir जुड़े हुए हैं, पारस मनी सर, गौरव गुप्ता, अंजलि, जल्दी से बता दो आंसर कौन सा है भाई, कौन सा है? अहमदाबाद है, ठीक है। फिर सूरत लगाया अगर किसी ने तो फिर जो है डिजिटल पिटाई होने वाली है, क्योंकि हम जो है बार बार कर रहे हैं। मोदी जी ने जो है तीन योजनाओं की शुरुआत की थी, उसमें से एक जो था ये हॉस्पिटल था जो कार्डियोलॉजी हार्ट डिसीजेस से रिलेटेड पूरी तरीके से क्या करेगा, काम करेगा। तो इंडिया का ये सबसे बड़ा हॉस्पिटल रहेगा और इसे कहाँ पर जो है बनाया जाएगा, अहमदाबाद में, ठीक है ना। कहाँ पर जो है ये स्थित रहेगा, अहमदाबाद में ये स्थित रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, फिफ्थ क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, What is the deadline set by RBI for payment system operators to shift from proprietary QR codes to interoperable QR codes? भुगतान प्रणाली संचालकों PSO के लिए आरबीआई द्वारा समय सीमा निर्धारित की गई है जो मालिकाना क्यूआर कोड से इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड में स्थानांतरित हो। मतलब अभी तक जो है प्रोप्राइटरी क्यूआर कोड चल रहा था, बहुत सारी कंपनीज अपना अपना क्यूआर कोड चलाती थी, लेकिन अब इंटरऑपरेबल होना चाहिए, मतलब अंतर संचालित होना चाहिए कि हर प्लेटफॉर्म में हम उसे क्या कर पाए, यूज कर पाए। तो जल्दी से बता दो आरबीआई ने कब तक डेडलाइन सेट की है, ठीक है। कमेटी तो आपने बता दी थी बिल्कुल, कब तक जो है डेडलाइन सेट की गई है कि ऐसा किया जाएगा, ठीक। जल्दी से आंसर बता दो। वेरी गुड मीनाक्षी मैम, बहुत बढ़िया। आलोक सर, पीकू, भीम भैया very good, Monu Verma, Rupesh sir, Anil sir, Tarkeshwar Mehta बहुत बढ़िया, शाहीन खान, विशाल, जितने भी लोग चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन को देख रहे हो भाई 300 लोग जुड़े हुए हैं, सबके सब कहाँ आ जाने चाहिए, कमेंट बॉक्स में आ जाने चाहिए। गु-, अ, ओके, गुलशन सर जुड़े हुए हैं हमारे साथ, बहुत बढ़िया। अभिषेक सर जल्दी से आंसर बता दो भाई कब तक कहा गया है। डी वाला आंसर जो है बहुत सारे लोगों का आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं कि आंसर कौन सा है भाई। थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक कहा गया है। कब तक? थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक कहा गया है कि इंटरऑपरेबल क्यूआर कोड जो है उसकी शुरुआत जो है पूरी तरीके से शिफ्ट हो जाना चाहिए ये सिस्टम, अलग-अलग क्यूआर कोड जो है वो नहीं चलने चाहिए। नेक्स्ट आ रहे हैं सिक्स्थ पर क्वेश्चन पर, what is the national game of Russia? रूस का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? जल्दी से, रूस का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? What is the national game of Russia? रूस का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? चेस है, क्रिकेट है, रेसलिंग है, पोलो है, कौन सा है रूस का राष्ट्रीय खेल? तो बिल्कुल रशिया की बात करें तो उसका नेशनल गेम क्या है भाई? चेस है। रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। करेंसी क्या है? आर से ये क्या है? रूबल। करेंसी क्या है? रूबल। और जल्दी से मुझे जो है रशिया के जो है प्राइम मिनिस्टर का नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दोगे। रशिया का प्राइम मिनिस्टर का नाम जो है कमेंट बॉक्स में सब लोग लिखकर बताने वाले हैं। नेक्स्ट आ रहा है seven question, Ekana International Stadium is located in which state? Ekana International Stadium किस राज्य में स्थित है? एकाना अंतर्राष्ट्रीय जो स्टेडियम है वो किस राज्य में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये किसी के नाम पर बना हुआ है। एकाना इंटरनेशनल स्टेडियम ये स्थित है कहाँ पर? ये स्थित है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। हमारे यूपी के वासियों जो हैं वो जाग गए होंगे, जितने भी लोग यूपी से जुड़े हुए हैं। यस, तो एकाना इंटरनेशनल स्टेडियम जो है वो कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल यूपी में स्थित है। भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के उपलक्ष्य में एकाना क्रिकेट स्टेडियम या B R S A V Ekana cricket stadium, जिसे एकाना क्रिकेट स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है, ये एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है कहाँ पर? यूपी में, ठीक। तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के, अ, नाम पर जो है इसे पूरी तरीके से क्या किया गया है, बनाया गया है। यूपी में लोकेटेड है। ये एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है, इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है Ekana. Next question, 49 parallel is the boundary line between which two countries? 49 समांतर कौन से दो देशों के बीच एक सीमा रेखा है? तो आप कर, आपको जो है स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। तो 49 पैरेलल जो है ये बाउंड्री है बिटवीन विच टू कंट्रीज। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। R K Raj, Piku sir, Manish, okay, Krishna, Dilip, Vaibhav, Sonam, Palak, Manmeet, very good, Anuj, Praveen, Richa, Tarkeshwar, Abhishek, Rohit, Sahil, Vaishali, Archana, बहुत बढ़िया। यस शिवम सर, जल्दी से बता दो 49 पैरेलल जो है बाउंड्री लाइन है किन दो कंट्रीज के बीच में? भाई ये बाउंड्री लाइन जो है वो करनी पड़ेंगी क्योंकि एक क्वेश्चन बनाया जाता है। तो 49 पैरेलल जो है ये बाउंड्री लाइन है बिटवीन यूएसए एंड कनाडा। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा यूएसए और कनाडा के बीच में जो बाउंड्री लाइन है, ये जो रेखा है 49 पैरेलल के नाम से जानी जाती है, ठीक, जो दोनों की दोनों कंट्रीज को क्या करती है, बीच में अलग करती है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं नाइन्थ क्वेश्चन की। The group of monuments at Mahabalipuram is located in which state? Mahabalipuram में स्मारकों का समूह किस राज्य में स्थित है? ये महाबलीपुरम के जो मॉन्यूमेंट्स हैं, स्मारक हैं, इन्हें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी लिखा गया है इंडिया की तरफ से। तो इंडिया की तरफ से विश्व सांस्कृतिक धरोहर में यूनेस्को में कितनी साइट्स थी? 38 साइट्स थी जिन्हें हम करे थे, ठीक है ना, हमने बताया था 38 साइट्स थी। आपको बताना है कि group of monuments at Mahabalipuram ये किस स्टेट में लोकेटेड है? तो बिल्कुल ये कहाँ पे लोकेटेड है? तमिलनाडु में। तो मैंने पिक्चर में भी आपको शो कर दिया है, ये जो है यूनेस्को के विश्व सांस्कृतिक धरोहर में लिस्टेड है। महाबलीपुरम के स्मारक जो है कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है, ध्यान रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ रहे हैं। शरद सर बहुत बढ़िया, ठीक है ना, कोई बात नहीं शरद सर, किसी का अगर गलत हो गया हो तो बिल्कुल क्या कर देना है, स्क्रिप्ट कर देना है। और अगर मैं किसी का नाम नहीं ले पा रही हूँ तो बिल्कुल बुरा मानने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना।
चलो नेक्स्ट आ रहा है tenth question, Who will head the panel formed by Niti Aayog for reforms in urban planning education? शहरी नियोजन शिक्षा में सुधार के लिए नीति आयोग द्वारा गठित पैनल का प्रमुख जो है उन्हें किसे बनाया गया है? तो शहरी नियोजन शिक्षा में सुधार के लिए नीति आयोग ने एक कमेटी बनाई है, एक पैनल बनाया है। पूछा गया है कि उस कमेटी के हेड कौन रहेंगे, तो नीति आयोग ने अर्बन प्लानिंग एजुकेशन में रिफॉर्म्स लाने के लिए, बदलाव लाने के लिए किस तरीके से शिक्षा को बढ़ाया जा सके अर्बन एरियाज में, शहरी क्षेत्रों में, किसकी अध्यक्षता में ये पैनल गठित किया है, तो वो किसकी अध्यक्षता में किया गया है? Vice chairman of NITI Aayog that is Rajiv Kumar. Rajiv Kumar ji की अध्यक्षता में पूरा का पूरा पैनल क्या किया गया है, गठित किया गया है। किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा। फुल फॉर्म क्या है? National Institution for Transforming India. Full form क्या है? National Institution for Transforming India. भाई फुल फॉर्म मत गलत कराना। National Institution of Transforming India NITI Aayog कब बना था? फर्स्ट जनवरी 2015 में। कब बना था? फर्स्ट जनवरी 2015 में। अगर हम बात करें नीति आयोग की, तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन? Prime minister. अध्यक्ष कौन? Prime minister. किसको रिप्लेस किया है नीति आयोग ने? प्लानिंग कमीशन को, योजना आयोग को। कब रिप्लेस किया है? 1 जनवरी 2015 में। अगर हम बात करें किसकी, प्लानिंग कमीशन की, तो वो कब एबॉलिश हुआ था, खत्म हुआ था? अगस्त 2014 में। और 1 जनवरी 2015 से सरकार किसे लिए? नीति आयोग की। वाइस चेयरमैन कौन है नीति आयोग के? राजीव कुमार है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अमिताभ कांत नीति आयोग के क्या है भाई? सीईओ है। नीति आयोग के क्या है? सीईओ है, जिसे चुनने का काम भी किसका रहेगा? प्राइम मिनिस्टर का ही रहेगा। Yes, very good Abhishek sir, बहुत बढ़िया, thank you so much. Angad sir बहुत बढ़िया। अमृत बिलुंग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जितने भी लोग नए जुड़े हुए हैं, ठीक है, वो जल्दी से चैनल को क्या कर देंगे, बिल्कुल सब्सक्राइब कर देंगे। Very good Dilip Ahirwar sir, Smriti ma'am बहुत बढ़िया, Alka ma'am, Shivam sir, Shaheen Khan, okay, Satish sir जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, अभिषेक सर, अनिल सर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर आपके और पूछा गया है इलेवन क्वेश्चन में, The Department of Post released a commemorative postage on which anniversaries of United Nations? डाक विभाग ने संयुक्त राष्ट्र की किस वर्षगांठ पर एक स्मारक डाक जारी किया है? तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने एक कॉमेमोरेटिव पोस्टेज निकाला है, मतलब एक स्मारक डाक जारी किया है यूनाइटेड नेशन की कौन सी एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में, कौन सी वर्षगांठ के उपलक्ष्य में। तो कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन की? भाई कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी मनाई गई है किसकी? यूनाइटेड नेशन की। उसके उपलक्ष्य में डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने कॉमेमोरेटिव स्टैंप एक जो है क्या जारी किया है, डाक जारी किया है। यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में। वॉशिंगटन डीसी मत कराना, ठीक है। यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। ये यूनाइटेड नेशन नाम का शब्द किसने खोजा था? तो यूएन बना था 24 अक्टूबर 1945 में, और ये शब्द किसने खोजा था यूएन नाम का? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, जो यूएसए के क्या थे? प्रेसिडेंट थे। तो यूएसए के जो प्रेसिडेंट थे उनके द्वारा ये टर्म कॉइन किया गया है, बनाया गया है यूनाइटेड नेशन का। जैसे ब्रिक नाम का टर्म, जो ब्रिक्स कंट्रीज है ना, उसमें भी ब्रिक नाम का टर्म जो है जिम ओ'नील ने बनाया हुआ है। वो क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जा चुका है। तो यूनाइटेड नेशन नाम का शब्द किसने खोजा था?
फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट जो यूएसए के फॉर्मर क्या थे, प्रेसिडेंट थे। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखो क्या पूछ रहा है, Who has been roped in as the brand ambassador of Parle Agro? Parle Agro के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? तो भाई पार्ले एग्रो जो है बहुत सारे जो है क्या निकालता रहता है, प्रोडक्ट निकालता रहता है। जैसे कि हम बात करें एपी फिज, वैसे ही इनकी एक ई फिज नाम का जो है ब्रांड आ रहा है। तो नया ब्रांड एम्बेसडर पार्ले एग्रो का किसे नियुक्त किया गया है? तो इनमें से वो कौन है? इनमें से वो कौन है? बिल्कुल प्रियंका चोपड़ा है। लेकिन अगर हम बात करें तो प्रियंका चोपड़ा के साथ एक और पर्सन को अटैच किया गया है, जोड़ा गया है। तो प्रियंका चोपड़ा के साथ एक और ब्रांड एम्बेसडर जो राजदूत की तरह काम करेंगे और पार्ले एग्रो के प्रोडक्ट को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे, वो कौन है? जूनियर नंदमुरी तारका रामाराव, जो टॉलीवुड के बहुत, अ, जो है, फे-, अगर हम बात करें तो सुपरस्टार हैं टॉलीवुड के, ठीक है। जैसे बॉलीवुड हॉलीवुड होता है वैसे क्या होता है, टॉलीवुड होता है। तो प्रियंका चोपड़ा जो है वो ऑल ओवर इंडिया में इसके प्रोडक्ट को क्या करेंगे, प्रमोट करेंगी। लेकिन सदर्न इंडिया में कौन करेंगे इसे प्रमोट पूरी तरीके से? जूनियर नंदमुरी तारका रामाराव, ठीक है ना। जो नया ब्रांड आ रहा है वो कौन सा है? बी फिज। जैसे एप्पी फिज है वैसी क्या आ रहा है, बी फिज आ रहा है, ठीक है। तो इनकी जो फ्रूट प्लस सीरीज है उस पर दोनों को क्या किया गया है, समझौता किया गया है, जिसमें दोनों क्या रहेंगे, ब्रांड एम्बेसडर की तरह काम करेंगे। चलो थर्टीन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, Which company in association with Delhi Metro Rail Corporation has launched a multi-purpose credit card for Delhi Metro commuters? Delhi Metro Railway Corporation के सहयोग से किस कंपनी ने दिल्ली मेट्रो यात्रियों के लिए एक बहुउद्देशीय क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? जल्दी से बता दो। डीएमआरसी ने जो है किसके साथ एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है दिल्ली मेट्रो कम्यूटर्स के लिए, और इसके अलावा ये क्रेडिट कार्ड हर तरह की फैसिलिटी देगा और साथ ही साथ दिल्ली मेट्रो में जो है एक्स्ट्रा सर्विसेज भी प्रोवाइड करेगा। हमने देखा था रिवॉर्ड पॉइंट्स मिल रहे थे, ये सारी चीजें। तो बिल्कुल आंसर आने लग गए हैं, बहुत बढ़िया, very good Janardan sir, Mohammad sir, okay बहुत बढ़िया, Girish sir, Sushmita ma'am very good, Vishal sir, Rupesh sir, okay. चलो आंसर देख लेते हैं। आदर्श सर आंसर क्या है, रोहित सर, और वो क्या है, SBI. SBI के साथ डीएमआरसी ने क्या की थी, पार्टनरशिप की थी। कमेंट बॉक्स में आपको ये लिखकर बताना है कि ये जो कार्ड है इसमें इंश्योरेंस की फैसिलिटी भी थी, भाई कितने अमाउंट का इंश्योरेंस था, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दोगे, ठीक है, इसमें कितने अमाउंट का इंश्योरेंस था इस क्रेडिट कार्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, Which state is going to develop India's first sand dune park with the assistance of World Bank 3 crores was sanctioned recently? कौन सा राज्य विश्व बैंक की 3 करोड़ अमाउंट की सहायता से जो है देश का सबसे पहला रेत टीला वाला पार्क उसका क्या करने वाला है, निर्माण करने वाला है? तो बिल्कुल वो कौन सा राज्य है, सैंड ड्यून पार्क कहाँ पर बनने वाला है, बिल्कुल याद आ गया होगा सभी को आंसर। यस, सैंड ड्यून कहाँ पर बनने वाला है पार्क, गोवा में जो है उसे क्या किया जाएगा, बनाया जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है 15 क्वेश्चन, भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
Which IIT in partnership with TCS developed a novel Industry 4.0 technology for remotely controlled factory operations and real quality time correction during industrial production? Tata Consultancy Services के साथ किस आईआईटी ने दूर से नियंत्रित फैक्ट्री संचालन और वास्तविक समय गुणवत्ता सुधार के लिए एक नोवल इंडस्ट्री 4.0 टेक्नोलॉजी विकसित की है? तो आईआईटी, किस आईआईटी के साथ टीसीएस ने ये पार्टनरशिप की है कि वो पूरी तरीके से इंडस्ट्रीज यूनिट को क्या कर लेगा, रिमोटेडली कंट्रोल कर लेगा, मतलब कोई कहीं पर बैठा है लेकिन जो है सिस्टम को सपोर्ट पे लेकर सारी चीजें क्या कर लेगा, कंट्रोल कर लेगा, और अगर कोई भी दिक्कत आती है प्रोडक्शन प्लांट्स में तो तुरंत उसका क्या हो जाएगा, करेक्शन हो जाएगा। तो किसने किया था, जल्दी से आंसर बता दो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड कपिल सर, बहुत बढ़िया Suraj sir, Shivam sir, Manmeet sir, very good, Monu Verma, Adarsh sir, very good, Pintu Sharma, Manmeet sir, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं जल्दी से सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है। कृष्णा मैम बहुत बढ़िया, ठीक है, जल्दी से जो है देख लेते हैं सूरज सर, और आंसर क्या है, बिल्कुल आंसर क्या है, आईआईटी खड़गपुर है। किसके साथ पार्टनरशिप की थी भाई, आईआईटी खड़गपुर के साथ। 16 क्वेश्चन आ रहा है। The World Junior Badminton Championship 2020, which was planned to be held from first from 11 to 24th January 2021, has been cancelled. Where it was supposed to be held? विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2020, जिसे 11 से लेकर 24 जनवरी 2021 से आयोजित करने की योजना थी, जो रद्द कर दिया गया है कोविड के चलते, इसे कहां आयोजित किया जाना था? और उसी कंट्री को 2024 के लिए फिर से जो है नॉमिनेशन दे दी गई कि तुम 2024 में फिर से करवा पाओगे। तो कहां पर ये जो है आयोजित किया जाना था विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप, और वो कहां पर होनी थी, न्यूजीलैंड में, लेकिन कोविड की वजह से क्या हो गई है, बिल्कुल कैंसिल कर दी गई है। यस, वेरी गुड। 17 क्वेश्चन आ रहा है, the fixer winning has a price, how much will you pay? A book portraying the thrilling tale of Neel Upadhyay and ex cricketer turned fixer was authored by. The fixer winning is the price, how will you pay? आप कितना भुगतान करेंगे? एक पूर्व क्रिकेटर से बने फिक्सर नील उपाध्याय की रोमांचक कहानी को चित्रित करता है। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो एक बुक आई है the fixer winning has a price, how much will you pay. ये जो बुक है ये बेस्ड है किस पर? नील उपाध्याय पर, जो एक्स क्रिकेटर रह चुके हैं और बाद में फिक्सर बन गए थे, मैच फिक्सिंग करने लग गए थे। ये बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? तो बिल्कुल किसके द्वारा लिखी गई है? सुमन दुबे के द्वारा लिखी गई है। स्क्रीन पर आपको क्या भी दिख रही है, इमेज भी दिख रही है। किसके द्वारा लिखी गई है? सुमन दुबे के द्वारा लिखी गई है। 18 क्वेश्चन देखो क्या पूछ रहा है। Nayani Narasimha Reddy who passed away recently was the first home minister of which state? Nayani Narasimha Reddy जिनका हाल ही में <clears throat> निधन हो गया है, वे किस राज्य के प्रथम गृह मंत्री थे? वे किस राज्य के प्रथम गृह मंत्री थे? फर्स्ट होम मिनिस्टर थे ये किस स्टेट के? तो बिल्कुल ये किस स्टेट के होम मिनिस्टर थे? तेलंगाना के क्या थे? होम मिनिस्टर थे, ठीक है ना। तेलंगाना के क्या थे?
होम मिनिस्टर थे। अभिषेक अभिषेक सर फुल फॉर्म है national institution for transforming India, national institution for transforming India, ठीक है। बाकी लोग भी जो अभिषेक सर को फुल फॉर्म बिल्कुल बता दीजिएगा, national institution for transforming India. बहुत बढ़िया आर के राज, कपिल सर बहुत बढ़िया, किरण मैम, अर्चना, वैशाली, भीम भैया, आदर्श सर, रागिनी, राधे, सूरज, शिवम, इशिका, ओके, सुखोसा, वेरी गुड, अदिति मैम बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है nineteen question, the raising day of ITBP is observed on which day? Bharat Tibet Seema police, Indo Tibetan border police force का स्थापना दिवस किस दिन मनाया जाता है? जल्दी से बता दो भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें आईटीबीपी की तो आईटीबीपी जो है वो एक central armed forces of India की एक विंग है, ठीक है ना, जो क्या करती है, बॉर्डर की जो है मदद करती है हमारी, किससे, चाइना से, ठीक है ना। कहाँ पर डिप्लॉय रहती है, चाइना में डिप्लॉय रहती है। तो primary border patrol organisation of India with the border in Tibet China, ठीक है। तो तिब्बत चाइना में जो बॉर्डर है उसे क्या करती है, पूरी तरीके से हमारी उससे क्या करती है, रखवाली करती है कि वहां से कोई अटैक ना हो पाए। तो ये दिवस कब मनाया जाता है, आईटीबीपी का स्थापना दिवस वो कब मनाया जाता है, 24 अक्टूबर को। तो भाई 24 अक्टूबर को कौन कौन से डे हो गए, यूएन डे भी हो गया, यूनाइटेड नेशन डे भी हो गया, संयुक्त राष्ट्र दिवस भी हो गया, वर्ल्ड पोलियो डे भी हो गया, ध्यान रखना है कौन सा डे भी हो गया, वर्ल्ड पोलियो डे भी हो गया। और इसके अलावा क्या हो गया है भाई, आईटीबीपी का स्थापना दिवस भी हो गया है। जल्दी से आईटीबीपी के अध्यक्ष का नाम बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर, जल्दी से आईटीबीपी के अध्यक्ष का नाम बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर सब लोग। और लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, Okhla bird sanctuary is located in which state? Okhla पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ओखला बर्ड सेंचुरी, तो बहुत लोग दिल्ली गए होंगे तो बीच में एक ओखला स्टेशन भी आया होगा। ओखला एक इंडस्ट्रियल एरिया है, कहाँ का, दिल्ली का एक इंडस्ट्रियल एरिया है। अगर हम बात करें तो नोएडा का फुल फॉर्म भी वही है, new Okhla industrial development authority, new Okhla industrial development authority. तो ओखला एक इंडस्ट्रियल एरिया तो कहाँ का होगा भाई, यूपी में। ओखला बर्ड सेंचुरी कहाँ पर लोकेटेड है, यूपी में। बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। अगर किसी को नोएडा का फुल फॉर्म पता होगा तो वहां से भी वो क्या कर लेगा, गेस वर्क बिल्कुल कर लेगा। तो ओखला बर्ड सेंचुरी कहाँ पर स्थित है, नोएडा में स्थित है। नोएडा का फुल फॉर्म ही है new Okhla industrial development authority. अगर हम बात करें ओखला बर्ड सेंचुरी जो है उसे ऑफिशियली किस नाम से जाना जाता है, शहीद चंद्रशेखर आजाद सेंचुरी के नाम से इसे ऑफिशियली जाना जाता है, जो यमुना रिवर पर क्या है, यमुना रिवर के पास सिचुएटेड है, ठीक है। तो इसे ऑफिशियली शहीद चंद चंद्रशेखर आजाद सेंचुरी के नाम से भी जाना जाता है। और ओखला बर्ड सेंचुरी कहाँ पर लोकेटेड है, यूपी में। अब जो है बुक्स का हमें कौन सा पार्ट करना है, सेकंड पार्ट। कल जो है हमने इंपॉर्टेंट बुक्स और ऑथर्स का फर्स्ट पार्ट कर लिया था, आज हमारा कौन सा पार्ट है, सेकंड पार्ट है। वेरी गुड। आज हमारा कौन सा पार्ट है, सिंपली सुशांत सेकंड पार्ट है जिसे हम करने जा रहे हैं। मनीष सर, आदर्श सर, बहुत बढ़िया। और अगर हम बात करें सेकंड पार्ट की तो आज जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स मैं लेके आई हूं, मैं पहले मार्क कर देती हूँ।
पहली तो the battle of belonging. The battle of belonging किसके द्वारा लिखी गई है भाई? शशि थरूर जी के द्वारा, जिनकी अंग्रेजी कुछ ज्यादा ही अच्छी है, ठीक है। तो पढ़ लेना अगर जो है वर्ड समझ में आ जाए बिल्कुल। द बैटल ऑफ बिलोंगिंग जो है किसके द्वारा लिखी गई है? शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है। Mister prime minister we shrank the dragon, mister prime minister we shrank the dragon, shrank मतलब हमने सिकोड़ दिया है ड्रैगन को पूरी तरीके से। ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? प्रदीप गुहा के द्वारा। ये जो दोनों है ये इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, ठीक। इसके अलावा वॉइस ऑफ डिसेंट रोमिला थापर की और किचन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड विकास खन्ना की। लेकिन मेरे हिसाब से जो है ये दोनों बुक्स जो हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, the battle of belonging, mister prime minister we shrank the dragon. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। एक पार्ट हमने कल कर लिया था, ठीक, जिसमें कुछ बुक्स हम कल ऑलरेडी कर चुके थे। अगर यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है एक और पार्ट है बुक्स का, और वो कौन कौन सी है? ग्रीन लाइट्स किसने लिखी है? मैथ्यू मैकेगे ने। द केव आलोक केजरीवाल ने। Fall again we rise Sandeep Agarwal और सनी सेन ने। यामा केविन मिसल ने। और इसके अलावा on the move my journey as an relentless entrepreneur Hari Khemka ने इस बुक को लिखा है। अच्छा, ये बुक जो है ऑन द मूव, ये जो है पढ़ने वाली बुक है कि एंटरप्रेन्योर जो है कैसे बना बने हैं ये पूरी तरीके से, तो ये बुक जो है वो इम्पोर्टेंट रहेगी। और कोई अगर पढ़ने में यकीन रखता हो, मतलब नॉवेल्स पढ़ता हो या बुक पढ़ता हो, ठीक है, जिसे मजा आती हो ये सारी चीजें पढ़ने में, जबरदस्ती नहीं। यहाँ पे तो हम क्या करते हैं, जबरदस्ती पढ़ते हैं, क्योंकि हमें क्या निकालना है, पेपर निकालना है। लेकिन कोई अगर जबरदस्ती नहीं पढ़ता, सिर्फ नॉलेज के लिए या जो है थोड़ा सा अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए या अच्छी चीजें पढ़ने के लिए ऐसा करता है, तो अच्छी बुक है ऑन द मूव। चलो नेक्स्ट बात करें अगर हम, तो जिन्होंने सीटी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, बिल्कुल जो है सीटी चैनल क्या कर लेना है, सब्सक्राइब कर लेना है। और आज के सेशन को जो है हम यहीं पे एंड कर रहे हैं। Thank you to all of you. सब लोग अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा। जाते जाते लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब लोग अपना ध्यान रखना, सुरक्षित रहना, घरों पर रहना और अपने और अपने परिवार का खूब ध्यान रखना। Bye bye guys, take care, जय हिंद। आप सबका दिन शुभ हो। Have a very nice day to all of you.